हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सुक्वेली अजुकेशन, आज में आखके सामने पाचवी कक्षा का अध्याय मिठ्थू के शब दर्थ और प्रेशन उत्र पढ़ने जा रही हूं मिठ्थू, शब दर्थ, अठन्नी, पचास पैसे का सिक्का, कट घरा, पिंजरा, खरीदना, मुल्ले देकर लेना, गाव, चोट, खजाना, बंडार प्रेशन पहला, किस शहर में सरकस कंपनी आई थी? उत्तर, लखनव शहर में सरकस कंपनी आई थी प्रेशन दू, कहानी में मिठ्थू किसका नाम है? उत्तर, कहानी में मिठ्थू बंदर का नाम है प्रेशन 3. मिंठू किसके साथ घुल मिल गया था? मिंठू गोपाल के साथ घुल मिल गया था प्रेशन 4. सरकस कंपनी में कौन कौन से जानवर थे? उतर सरकस कंपनी में शेर, बालू, चीता और कई तरह के अन्ने जानवर भी थे प्रेशन पाँच गोपाल क्या सुनकर दुखी हो गया उत्तर सरकस कंपनी दूसरे शहर में जा रही है यह सुनकर दुखी हो गया प्रेशन छे गोपाल अठनी को किस से मलकर चमकाया उत्तर गोपाल अठनी को मिट्टी से मलकर चमकाया प्रेशन साथ गुपाल और मिठु को घर क्यों लाना चाहता था उत्तर गुपाल और मिठु में गहरी दोस्ती हो गई थी उन दोनों को एक दूसरे से लगा हो गया था साथ में रहने और खेलने के लिए मिठु को अपने घर लाना चाहता था प्रेशन आठ मा ने मजबूर होकर गोपाल को क्या दिया उत्तर मा ने मजबूर होकर गोपाल को अठनी निकाल कर दे दी प्रेशननों कई दिन तक किसकी मलहम पट्टी होती रही उत्तर कई दिन तक मिठ्ठू की मलहम पट्टी होती रही धन्यावा झाल झाल